बिस्मिल्लाइरहमान रहीम आज के लेक्चर्स के अंदा हम थर्मो रेगुलेशन इन मैमल्स के बारे में बात करेंगे थर्मो रेगुलेशन किसे का था हमने इसे पढ़ने से पहले हम एक छोटा सा कंसर पहले पढ़ेंगे मसंद इस रेगुलेशन ऑफ हीट को आप क्या नाम देशेद के लिए है इस ही को हम क्या कहते हैं थर्मो रेगुलेशन सो आज हम पहले थर्मो रेगुलेशन एनिमल्स और इंवार्मेंट के दुम्यान किस तरह होती है ठीक है है इन्वार्मेंट के दुम्यान सबसे पहले जो उनसी है टरिस ट्रेक्टर अडप्टेशन ठीक है इसके ने हमने क्या पढ़ना है वह बेसिकली इस अलबॉट अडप्टेशन ठीक है यह निहीं हर इंडिविज्ट जो इस इन्वाइरमें में सर्वाइब कर रहा है वह थर्मोरेगुलेशन के कोई कोई adaptation के जरीए सर्वाइव करता है adaptation से क्या हम राद है कि जारीव बात है कि जो harsh temperature changes होती है उसके वज़ाद से जो कहलें कि environment के लिए सर्वाइव करने के लिए जो organism अपने तब्दीलियां लाते हैं उसे हम adaptation कहते हैं से तो इसकी सबसे पर आपको नजरा आ रहे हैं इसे हम कहते हैं प्लैज ठीक है आपने बहुत से जानरों के उपर खाल के बाल देखे होंगे सब्सक्राइव की तो उपर नहीं होते इतने लेकिन जो भी कहलें के आपको इस तरह की बाल नजर आएंगे सब्सक्राइब के लिए के यह प्रोटेक्ट करती है हार्श टंपरेचर से ठीक है यानि पिलेज हों से यह एक्ट लाइक एन इंसुलेटर कैसे आपको कह सकते हो इंसुलेटर ठीक है यह इसके अंदर हीट के ट्रांसफर को रोखने के कोशिश करेगी यह स्ट्रक्टर एडापटेशन इसके लावा पेंट ने सुरी पिलेज के लावा आपके पास मसलिए यहां पर नजर आए डाट इस स्वेटिंग ठीक है यह जो स्वेट ग्लैंड होते हैं यह फर्स्ट वन हो जाएगा पिलेज स्वेट ग्लैंड किसे कहते हैं बला पसीने के जब ग्लैंड होते हैं सो यह भी स्ट्रक्टर ली आपकी बाड़ी के अंदर प्रेजेंट है जो के थर्मो रेगुलेशन के लिए हेल्प करेंगा मसलिए ज्यादा गर्मी हो तो पसीन हिसे क्लेंडे Nasıl हो गहें, थर्ड बं लंगत् hartμ होदे चीग काफ आप सांस के लीए जिलएंगा फरिशन के ऊस हो इसे हैं की की फिल होगा और फोलेचंघाल के नाम भी देते हैं कपड़ा फर्ट कम बने अदकल में उत्ष्डब कर लटे चाल के बाचर पेनी ज्यादा होते ह मसलें जब बहुत आप अकसाइज करतेश को यह से क्या होता है कि आपका बौडी ट्र च्प्रिश्ट जादा हो जादा अप जो जो से सांस लेते हैं आप हॉंपना भी कहते हैं ठीक है सो हॉंपने से करते हैं सो यह कि अधापटेशन फिर कुछ फिजियो लॉजिकल अधापटेशन के आपकी बॉडी के पिशियो लॉजिकल अधापटेशन में एक तौने अधार आ रहे हैं यहां पे नीचे डियाग्राम में वैसो डाइलेशन हा रही है सब्सक्राइब करेगा और जब बाहर हाट होगा एंवार्मेंट ठीक है कि बाहर का टंपरिच्र ज्यादा होगा सब्सक्राइब क्या होती है कि आपिडर में से हीट लास हो रही होती कि इसका सर्फसरी एक साथ बढ़ जाता है ज्चक्राइब करेंगे बाएट कंड़क्ट और था ठीक है इसके लावा इसन्ट पॉंट हो जाए जाना पर नहीं लिखा हुआ है इसे हम फ्लफिंग कहते हैं फ्लफिंग ऑनिमल्स है आपने वैसे भी देखा हैं जो कह Va 2 खास तो पर वो कभी कभी अपने जो फर होते हैं प्रस होते हैं इनहें फेलाते है अब ότι बोगदा है अज सिसे हीट डाई उसके ठीक है से rif cm कहते हैं कि ख़विंग यह उसके ने इसके सरी बिख़ींग कि जो स्किन के अंदर मसल होते हैं वो फर्स की इस तरह की कहलें कि काने बात्र क्सक्रक इसके जाए जाए जाहरा ही लास को ये प्रमोड करते हैं सो यह फिजिलाजिकल अड़ापट्शन जान इसके अलबट कि अभी आपने नाम करना कपाना ठीक है शीवरिंग भी जो जाद ठंड होती है उस टेम हम शीवरिंग करें ले भी एक किसम की फिजिलोजिकल अडाप्टेशन थी थर्ड वन आप क्या यूज करेंगे शीवरिंग को और दू में क्या कहेंगे बहला कप कपाना शीवरिंग ठीक है यहीं आप सर्दियों में मुस्ली शीवरिंग करते हैं इसके लावा कुछ बिहवरिंग अडाप्टेशन भी होते हैं मसलना आपको यहां पर एक लीजर्ड वैठी वी नदर आ रही है सई कि जब बहुता गर्मी होती है तो लीजर्ड करती है सन बात लेती है ठीक है इस इसे भी जादा गर्मी हो तो आप साहे में जादा जाना पसंद करते हैं अगर सर्दी हो तो आप धूप में खड़ा लेना पसंद करते हैं तो यह सारा बहुत अडाप्टेशन करते हैं कि जो एनिमल्स होते हैं ठीक है यह कहलें कि जो कंडिशन होते हैं उसके मताबिक अपन में चले जाती है सबसुत करते कि बाड़ी पोस्टर होते हैं हम चेंज करते रहते हैं या बाड़ी पोस्टर बाध का इस था उते हमीध डासीप läuft कर करते हैं यह distribue कहलेंगे behavioral adaptations हो जाएंगे तो यह कुछ adaptation जिसके तरहीं हीट कहलेंगे regulate होती है environment और animals के दिर्मियान सही जिसके अंदा हम आपस structure adaptations होगी जिसमें पिलेज, sweat glands और lungs का फुरा फंक्शन पढ़ा तो physiological adaptation जिसमें vasodilation था plumage fluffing जो के birds में होती है और shivering cup cupana यह पी यह almost animals की properties में था और behavioral adaptations है behavior के साफ से ठीक है से मैं complete करें behavioral adaptations तो उसमें यह था कि मसलिल सन बाथिंग होती है like सर्दी के दिनों में और इसका पाड़ी पोस्टर चेंज रहते हैं तो अब हम अपने जो topic actual topic उसकी तरफ चलेंगे वो हमारा topic क्या है बहला thermo regulation in mammals say thermo ती है चाहेगा so thermo regulation again मैं आपको बता रहा हूं क्या होता है बहला thermo regulation that is regulation of temperature thermo regulation in mammals के बारे में बात करेंगे मैमल्स की best example जों से humans आ जाते हैं so यह बिजह में रहते हैं so यह बिजह में रहते हैं humans being kept और यह चीज़ सारी अपलाई होगी या एक तो मैं sparing mistake बोट कर रहा हूं so mammals stands for humans also okay mammals की family में humans भी आती है so mammals की अगर में properties देखें तो उसके अंदर आपको पता है the vertebrates हैं इसके लाव four limbs होती है mostly और body covered with sometimes pillage होती है या फिर fatty layers होती है हमारी skin के अंदर सो यह कुछ features आपको पताना चाहिए इसके लाब regulatory strategies देखते है regulatory strategies आप गए regulatory strategies क्या है कि मुख्लिफ temperature के अंदर body क्या क्या कह सकते हैं कि आप फिनोमेनाज करते हैं जिसके जरी इसका temperature balance तो मसलन जब बहुत अदर ठंड हो like when we feel cool outside ठीक है जब cool हो so we start shivering ठीक है cooling से क्या start हो जाती है shivering और इस shivering से again temperature generate होता है say so इस सारे process जिसके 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 shivering से temperature generate हो इससे हम कहते हैं shivering thermogenesis shivering thermogenesis अब एक समकी regulatory strategy बाड़ी के बाहर कूल होगा so body shivering start करेगी और इसके दर यह कहलें के heat generate होगी इसके लबा कुछ non shivering thermogenesis भी होते हैं मसलिए बान हो जाका non shivering thermogenesis मुनाद क्या है metabolic ठीक है कि वह heat जो metabolically heat develop metabolic heat generation so इसे हम non shivering thermogenesis में कह देंगे say it will be non shivering so यह दो किसम की कहलें के strategies है जो के body use कर सकती है और mostly हमारी बाड़ी को तंपरिचर रहेगा वह कितने में रहेगा वेशा 36 से 38 के दिर में यह temperature range है so 36 से नीचे नहीं जा सकता और 38 से open नहीं जाएगा इसके अगर ऐसा होता है तो हमारे जो proteins हैं वो function अपना stop कर देंगी ठीक है अब बाज proteins thermosensitive होती हैं बहुत आता बाज कहने के परदाश भी करते हैं मेंटेन करना बहुत जुरूरी हो जाता है सही क्योंकि उसके बगार अगर temperature बहुत आता फरकार है तो इनके functioning पर कहने के असर पड़ता है तो क्योंकि इन्हें अपना temperature balance करना पड़ता है तो इससे हम क्या कहेंगे इंडो थर्म ठीक है जो हमने इस से पिछ्टे lecture के अंदर classification किसी से है अब हम देखते हैं यह नहीं regulate करते है किस तरह हैं तो इंडो थर्म यहां पर एक डाग्राम है आपके सामने सो इसमें आप देख सकते हैं दोनों कंडिशन है कंडिशन नबर वन जब टंपरेटर लो है और कंडिशन नबर टू जब टंपरेटर हाई है सो स्टार्ड करते हैं कंडिशन नबर वन से जब टंपरेटर लो होता है तो यह करेगा वह सोरी मैं यहां पर वक्रिक कर गया के बेसिक के लिए कंडिशन यह नहीं है कंडिशन यहां पर है यह नार्मल टंपरेटर है अगर यह थर्टी सिक्स से थर्टी एट टंपरेटर है वह फॉर्टी हो जाता है यह तंपरेटर बढ़ रहा है उस ट्रेम क्या होगा इस तंप्रेटर गोस्ट फॉर्टी इडिकर इट विल सेंट मैसिज तू अर्स ब्रेंट ठीक है अपने जी कि अगर भाइब सांव मेसिज प्रमू स करेगा ऊपा को रहता हुं उसYoad अप्रेंग मिना टमिकर चाइए अपमीन थे चीज़ करेख का सकते हैं ये यह होते हैं तर भीछ में the control center होता है और इसके लाइब ये एफेक्टर्स है ठीक है योगशन के तरफ ब्रेन इससे करके एफेक्टर की तरफ मैसे सेंड करता है एफेक्टर में नर्पस sayhin blood vessels हैं इसके लाइब sweat glands है झॉगर temperature जादा है तो sweat क्लेंट्स ओपन हो जाएंगे और वैजो डालेशन हो जाएगी ठीक है दूसा क्या काम होगा वैजो डालेशन दोनों की वज़़ा से क्या होगा कि अवाप्रेशन होगी वैप्रेशन से कूलिंग होगा बाडी टंपरिशर वापिस नार्मल आ रहे तो आज सैक्ड केस पढ़त कि वाटर लास को या कहलें कि जो हीट डैसिपेशन हो रही थी हीट लास हो रहा था उसे रोका जाए और साथ-साथ मसल्स को एक्टिवेट करें कि वह शीवरिंग थर्मोजानेसिस करें या मैटाबॉलिक थर्मोजानेसिस करें डिपेंड करता है अगर एक्स्ट्रीम यहां यहां पर मैं एक पर्सन बनाता हूं लाइक है सो लाइक दिस दगाई करता हूं यह कि इसकी आंखें और करदें ज्यादर चोटी बनाता हूं यह डाई नहीं नहीं यह यह एक कहलें कि आदमी है से सो इसको बाहर से फील होगा है इस फील कूल ठीक है फिर यहां से मैसेज हों से है वो ब्रेन की तरफ जाएगा सई ब्रेन जो कि इसका कंट्रोल सिस्टम है फिर ब्रेन मैसेज करेंगा अगेन एफेक्टर्स की तरफ तो इस तरह ही नहीं यह थर्मोजानेसिस तो अगर घर मी हैं सो हमारे सिक टीक करेगी ब्रेंग को सब्सक्राइब सब्सक्राइब ब्रेन फिर आगे वैजोडेलेशन कर देगा, ब्लड वैसल यहां पर कहलें के बाहर फैल जाएंगे, ठीक है वैजोडेलेशन तागे जाद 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 हीट डैसिपेट हो, और सासद कहलें के स्वेट ग्लैंड भी होते हैं, वो भी अक्टिवेट हो जाएंगे, इसके जरी से बाड़ी टंपरिटर अवैपरिशन के जरीए दुबारा डिक्रीज हो जाएगा, तो यह फीडबैक मैकनिसम होता है, एक दुसरे को फीडबैक मिलती है, मसलन सकिन से ब्रेन को फीडबैक जा रही है, फिर ब्रेन अपनी फीडबैक मसल्स को भेज रहा है, और एक दफार फीडबैक, फीडबैक की दो टाइपस होती है, कि कोई आपको ऐसी फीडबैक देता है, जिसके दरीए से आप आगे बढ़ते है, मसलन को आपको शाबाहिच देता है, यह पास्टी फीडबैक है, तो आप उसी काम को जारी रखते हो, या अगली दफार भी उसके बारे में क कोशिश करते हो, बाइज दफार क्या होता है, कि कोई उसकाम को रोक देता है, मसलन यह जब बारी टंबरेचर मेंटेन हो जाएगा ना, तो यह फिर नागेटिव फीडबैक देगा, कि बाई, जो हम काम करे थे, वह मुकमल हो गया, सब इसकाम को बंद होना चाहिए, तो यह अफेक्टर सक्ट डिलीवर किया, उन्होंने अपना रिस्पोंस जनेरेट किया, रिस्पोंस की रिजल्ज में जब टंबरेचर बैनस हो गया, तो इसे हम कहलेंगे, अब फीडबैक प्रॉसेस कम्प्लीट हो गया, सभी पहले पॉसिटिव फीडबैक था, फिर यह नेगिड फीडबैक होगा, सभी, यानि यह फीडबैक प्रॉसेस होता है, जो बेसिकली पीछे रन कर रहा होता है, और इस तरह वो सेंसर को, कंट्रोल सिस्टम को, और एफेक्टर को कहलेंगे, कोडिनेट करवाता है, फीडबैक मेकनिजम के, इस फीडबैक मेकनिजम के था, सबसे इ कहते हैं तो control center का ही link होता है feedback से ठीक है कि इससे kealic feedback मिलती है पीछे feedback देंगे शुरु में feedback कहाँ से बला कौन देगा इन्हें feedback sensors होंगे ठीक है sensors feedback control center को देंगे फिर control center अपनी feedback आगे डिलीवार करेगा affects निजर थीक हैर अपना काम कर लेंगे सो यह भी फीडबैक है और यह कहलें कि फीडबेक अफेक्टर तो आगी फिर जब यह अपना काम कंप्लीट हो जाएगा फिर इसके बाद एक नागिटिव फीडबैक जाएगा ठीक है यह पास्टिव थी दौने फीडबैक फ़ास्टिव फीडबैक यह जोंसे होग इस सारे process को shut कर देगा, so यहाँ पे control center कौन है, hypothalamus, ठीक है, कौन है, hypothalamus जो के आपके, कहने के जी, hind brain का part है, hypothalamus brain में मुझूद होता है, इसे हम thermostat भी कहते हैं, ठीक है, feeling center भी काफी इसके function है, एक function इसका thermostat भी है, thermostat कहते हैं, उस machine को जो के temperature को control कर सके, है, so हमारी body के अंदर जो machine है, hypothalamus जो के हमारे, कहने के body के अंदर मुझूद है, so इस तरह कहने के topic कवर हो गए, कि किस तरह thermoregulation होती है, से, जिसके अंदर हमारे skin से, जो के sensors हैं, फिर control center, फिर आगे blood vessels, उनका response generate कर रहा है, और muscles और गहरा, ठीक, अब last में एक topic आता है, पारेक्जिया, पारेक्जिया के बारे में आप नहीं जानते होंगे, पारेक्जिया कहते हैं fever को, ठीक है, fever जिसे आप अर्दो में बुखार कहते हैं, ठीक, सो कभी आपका गला खराब हो, या कोई बिमारी हो तो आप fever feel होता है, जिसे आप बुखार कहते है, अक्सर बिमार होती है ठीक है लाइक डिजीज है डिजीज कब होती है कोई जरसीम ठीक है लाइक मैं कहता हूँ पैथोजीन जरसीम को कहते हैं पैथोजीन आपकी बाड़ी में इंटर होगा ठीक है बाड़ी से मुराद नहीं वो फार्जमपल ब्लड में आ जागा ठीक है वो पैथोजीन यह अन्हीं कुछ देवरी मईंटर वहाइक और वाड़ी में ब्लड में और गॉरी में ब्लड में आके हमारी जिसम और दर करता के तरही के बारी टंप्रेचर अमें इसकी यह है थर्मो मीटर सो इसके नगे बारी टंप्रेचर होता है ना लाइक मैं बनाने के कोशिश कर रहा हूँ इस जट्राइज आप ठीक है कि टंप्रेचर जो उनसे है वह बढ़ जाता है आप अब कहेंगे बारी टंप्रेचर को इंग्रीज करते हैं जो कि बारी टंप्रेचर को बढ़ा देते हैं अब क्यांगे जिए बढ़ता है जाहरी बात आप पाइरोचन से है वह मैससे साइन करता है थर्मोस्टारिन नी हाइपो थालमस के पाइपो थालमस जो सा वो भी फिर थर्मोस्टार्ट क्या रहेंगे इसकी फंक्शन छोड़ी सी अपर लावल पर चली जाती है नहीं वह 38 से ब फार बाड़ी ठीक है कि आपको जो बुखार होता है वो जाहरी बात है इस वाज़़ा से होता है कि आपकी जिसम उस बिमारी के खिलाफ लड़ा है ठीक है कि एक इसम की जंग किसी कहफिता नहीं जिए फ़ते से तंबर्यचर बढ़ जाता है तो यह ओगया आपका में humans को cover करेंगे so इससे पहले हमने एक छोटा सा टापिक पढ़ा that is regulation of heat exchange between animals and environment लंबा साथ नाम है हलांकि छोटा सा टापिक है तो इसमें हमने का जी basically हमने adaptation पढ़नी है वो जो के thermo regulation के लिए ही बनी है मसद अब सब्सक्राइब adaptation देखिए हमने फिलेश था कि जानों के जिसम पर बाल की तैह होती है मुठी इसके लवावा स्वेट ग्लैंस हमाई जिसमें पसीनों की ग्लैंस होते हैं लंग्स थोड़े बहुत modified है हमारे कि वह वैपरेशन के जरी cooling कर सकते हैं फिर फिजिलोजिकल अडापटेशन से जिसके अंदर बाड़ी फंक्शन के साफ से अडापटेशन होती है मसल वैजो डाइलेशन है कि हमारी ब्लड वैसलों से यह डाइलेट कर जाती है जब बहुत जादा हीट जनेट हो और फिर बर्स के अंदर एक फ्लफिंग का अमल होता है फ्लफिंग से मराद क्या है कि वह अपनी फीदर्स को एक्दम फिला लेते हैं ठीक है ताकि जाद जादा इसमें से एर क्रास्क करे और वैपरेशन हो और फिर इसमें हीट डैसीपेट हो सकी हीट लास हो सकी और फिर शीवरिंग है कि कपकपाना कि अगर बहुत दाधा टंपर्चर बाहर लो हो जाए तो शीरिंग स्टार्ट हो जाती है एंड लास के लिए बहुत अड़ाप्टेशन से बहुत है कि जो बार्डी पोस्टर्ज होते हैं तीक उसके बारे में होता है अघर सर्ड्यों की बाद भारे में होते हैं तो मुइस्ति जादा गरमी हो तो हम सर पे हाथ रख लेता रहुत तागर गर्मी सेबचा सब्सक्राइब करना पड़ेगा उसके लिए सारा मैकनिजम है जिसके अंदर हमारा जो थर्मोस्टाइड है यह है ब्रेन के अंदर मुझूद होगा जो कि सारा फंक्शन को कंट्रोल कर रहा है फिर इसमें फीडबैक मैकनिजम पड़ा किस तरह स्किन डेक्ट करते हैं अपना फीडबैक ब्रेन के दरह बिजेगा ब्रेन अपना फीडबैक आगे को भीज या फिर यह पर सुकर त 나가 १र और फिर लास ने पाराइक्सिया पड़की को जब कोई पैथोजने को जरसीम जिसम में दाखिल होता है तो ब्लेड में तो लीको सोजेट फॉड होता है यह इसवे अगेंस पाइरोजन बनाते हैं पारेजन फिर हाइपो थेलमेस को तो थोड़ा हाई रेंज बे सेट कर देंगे बाई टंपरिचर बढ़ जाता है और यह बाई टंपरिचर नुकसान दें नहीं होता बलके जिसम के लिए फायदा मन्द होता है तो यहां तक आज हमने पढ़ना था और इस तरह यह चैप्टर भी कवर हो जाता है हम नेक्स लेक्टर के अंदर नेक्स चैप्टर कवर करेंगे झाल करेंगे झाल करेंगे करें तो झाल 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 झाल